हेलो दोस्तों, foodexpertpreeti में आपका स्वागत है। तो मैं आज आ गई हूँ फिर से एक न्यू रेसिपी लेकर एग की। और इस एग की रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है, बड़े बच्चे कोई भी इस रेसिपी को 10 मिनट में बना सकते हैं। तो ये रेसिपी बिल्कुल न्यू रेसिपी है। अगर आप एग की पुरानी रेसिपी खा खा के बोर हो गए तो ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपनी डाइट में ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही बनाना आसान है इस रेसिपी को। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हम। तो फ्रेंड यहाँ पे हमने लिए तीन एग और कुछ हमने वेजिटेबल्स लिए हैं, वो हमने पहले से ही कट कर रखे हैं। ब्रोकली हो गई, शिमला मिर्च, प्याज और लहसुन और हरा धनिया लिया हमने यहाँ पे। और यहाँ पे हमने थ्री टेबल स्पून मेयोनीज लिए है। और हम यहाँ पे cheese भी ऐड करेंगे थोड़ा। तो पहले हम एग को फोड़ लेते हैं। तो फ्रेंड अगर मेरे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, उससे मेरी आने वाली हर एक नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो बेल आइकन पे प्रेस करें और ऑल पे क्लिक करें। तो फ्रेंड मैं एग नहीं खाती हूँ, मैं फिर भी आप लोग के लिए एग बना रही हूँ। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो फ्रेंड देख सकते हैं हमने तीनों एग फोड़ लिए हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड हम पहले इसका एक ऑमलेट बनाएंगे, स्टीम ऑमलेट बोल सकते हैं उसे, क्योंकि हम बिना ऑयल का बनाएंगे इसे। तो फ्रेंड यहाँ पे हम एक स्टील का बर्तन ले रहे हैं, आप प्लेट या कुछ भी ले सकते हैं इसकी जगह। तो हमने इसमें ये बैटर ऐड कर दिया एग का। अब हम यहाँ पे लेंगे एक पैन, उसमें ऐड करेंगे पानी और गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। गैस का फ्लेम हम हाई ही रखेंगे। तो फ्रेंड ऐसे इसमें हम रख देंगे, ऊपर से कवर कर देंगे और हाई गैस का फ्लेम हाई रखेंगे पाँच मिनट तक।
तो फ्रेंड देख सकते हैं पाँच मिनट हो गए हमारे और जो स्टीम ऑमलेट है वो हमारा बन के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड हम इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। जिस तरीके से हम एग, वो पनीर कट करते हैं उसी हिसाब से हम इसको कट कर लेंगे। तो फ्रेंड देख सकते हैं हमने एग सारे कट कर लिए हैं। उसके बाद हम मेयोनीज में चीज़ ऐड करेंगे। हाफ टेबल स्पून हम काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे यहाँ पे। Half table spoon chilli flakes add करेंगे हम यहाँ पे। चिली फ्लेक्स आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको स्पाइसी पसंद हो तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, अगर नहीं पसंद हो तो आप कम कर सकते हैं, या आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे हम half table spoon spoon oregano add करेंगे। तो फ्रेंड अब बनाना फ्राई करना हम स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पे लिया एक पैन, गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। यहाँ पे हाफ टेबल स्पून हम देसी घी ले रहे हैं। आप देसी घी की जगह बटर या रिफाइंड ऑयल कुछ भी ऐड कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। पैन हम हीट होने देंगे अच्छे से और जो घी है उसे अच्छे से पूरे पैन पे फैला देंगे हम। अब इसमें ऐड करेंगे बारीक कटे हुए लहसुन। फ्रेंड गैस का फ्लेम अब हमें मीडियम ही रखना है। जो अब हम इसमें ऐड करेंगे ब्रोकली। ब्रोकली को दो से तीन मिनट ही फ्राई करने हैं मीडियम फ्लेम पे।
तो फ्रेंड दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब इसमें जो हमने एग कट करे थे वो ऐड करेंगे, कटे हुए एग। एग और ब्रोकली को हम दो मिनट तक साथ में फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड दो मिनट हो गए उसके बाद जो कटे हुए वेजिटेबल्स थे वो ऐड कर देंगे इसमें। मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड में इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड करेंगे ऊपर से। इन्हें मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो फ्रेंड जो हमने मसाले लिए थे वो ऐड करेंगे इसमें। तो फ्रेंड नमक डालने के बाद हमें एक से दो मिनट फ्राई करना है फिर से। उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें हमने जो cheese और मेयोनीज और मसाले लिए थे वो हमने ऐड कर दिए। तीन से चार मिनट तक हम इन सभी चीज़ों को साथ में पकाएँगे ताकि जो हमारी cheese है वो मेल्ट हो जाए अच्छे से। तो फ्रेंड अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आप लोग की मेरी न्यू रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड देख सकते हैं बिल्कुल हमारा ये एग बन के रेडी हो गया है। आप इसे पराठे, रोटी, ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं। फ्रेंड जो इसका टेस्ट है वो थोड़ा थोड़ा पिज़्ज़ा की तरह टेस्ट आएगा इसमें तो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है रेसिपी। तो फ्रेंड मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में तो अभी के लिए बाय बाय।